केंद्र सरकार द्वारा आज जातीगत अधार जनगर्णा को मंजूरी दे दी गई है इस जनगर्णा में विभने राजियों में निवास करने वाले अल्प संख्यक और बहुत संख्यकों के आखड़े को एक अत्रित किया जाएगा इसके लिए केंद्र सरकार राजियो को निर्देश करेगी राजियो द्वारा रिपोर्ट जारी किये जाने के बाद केंद्र सरकार इनाखडों को जारी करेगी और एक समीती द्वारा इसकी समिक्षा की जाएगी तो यहीं ये बड़ा फैसला केंज सरकार द्वारा आज आयोजीत की गई बैठक में लिया गया है बैठक को लेकर वित्मंत्र रूंजेटली ने पत्रकारों से चर्चा की है इस दोरान उन्होंने कहा कि सरकार जाती अधारी जंगंडा में मंजूरी दे रही है इस दोरान उन्होंने ये भी कहा कि सरकार च्यालेस लाख जातीयों के आखडों को राज्यों से कच्रित करेगी और आखड़े मिलने के बाद इसे जारी किया जाएगा सरकार जातीयों की गिनिती जारी करेगी तो जातिगत जनगंड़ना के आंकड़े जारी किये जाएंगे। कमिटी और इकनोमिक अफेर्स की मीटिंग थी और उस मीटिंग दोनों मीटिंगों में कई विशे लिए गए एक प्रमुक विशे में आरम में आपको बतला देता हूँ 19 मई 2011 को मंत्रि परिशद ने निरने किया था कि सोशल इकनोमिक और कास सेंसर्स भी सेंसर्स का हिस्सा रहेगा दोहजार इना के सेंसर्स का से उसी मीटिंग में ये भी तैप हुँए था कि जो इकनोमिक डेटा आएगा उस उस सोशल इकनोमिक डेटा का जो नोर्डवों मिनिस्ट्री होगी वो रूरल डव्लप्म Очांक मिनिस्ट्री होगी और अर्बन डेवलप्मेंट्ट्री होगी उसके लिए सोशल वेलफेर डिपार्टमेंट और ट्राइबल अफेर्ज मिनिस्ट्री उसकी नोडल मिनिस्ट्री रहेंगी यह इन तमाम मंत्रालेओं को सेंसर्स की रेकमेंडेशन आने के बाद भेज दिये गए थे डिटेल्स और रूरल डिवलप्मेंट मिनिस्ट्री ने जो पूरा डेटा प्रोसेस किया और उसकी जो रिपोर्ट अपनी तयार की है वो कुछ दिन पहले सारवजनिक की गई थी अर्बन डेवलप्मेंट मंत्राले में अभी उसका काम चल रहा है जो कास्ट डेटा था कास्ट का और ट्राइब का वो दो हजार यारा उन्निस मई के डिसिजन के मुताबिक जो उसकी डीटेल्स आती है उसमें हर प्रकार के व्यक्ति कोई कास्ट कोई सबकास्ट कोई नाम कोई सिननेम कोई सरनेम कोई गोत्र कोई क्लैन और यह लगबग 46 लाख कास्ट सबकास्ट नेम्स हैं गोत्र वगएरा जिसकी डीटेल्स हैं